अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Google forms के रिलेटेड। सो, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं, स्पेशली टीचर्स। जो आपको पता है आजकल कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी ज़्यादा जो स्टडीज़ हो रही है वो फ़िलहाल ऑनलाइन ही हो रही है। तो उसमें जो टेस्ट वगैरह टीचर्स क्रिएट करते हैं उसके लिए मैक्सिमम जो टीचर्स हैं वो यूज़ करते हैं Google forms. काफ़ी ज़्यादा गूगल क्लासरूम भी यूज़ करते हैं और काफ़ी ज़्यादा हम बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट टीम्स भी यूज़ करते हैं फॉर ऑनलाइन स्टडी। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे रिगार्डिंग Google forms. उसमें मुझे कमेंट्स आ रहे थे कुछ टीचर्स के। तो सबसे पहला ये क्वेरी थी कि अगर स्टूडेंट ने अपना जो फॉर्म है, जो टेस्ट है, ऑनलाइन टेस्ट टीचर ने लिया है, उसको वो सबमिट कर देता है, कैसे चेक कर देते हैं? अगर स्टूडेंट ने कोई भी जो हमने क्वेश्चन दिए हैं उसको एक फॉर्मेट रेडी किया है एमसीक्यूज़ का, उसको सबमिट कर दिया, लेकिन वो क्वेश्चन हमसे गलत दिया गया हो क्वेश्चन पेपर में, क्या वो करेक्ट हो सकता है? अगर हो सकता है तो कैसे करेंगे? सेकंड ये क्वेरी थी। थर्ड वन थी कि क्या जो इनकरेक्ट क्वेश्चन हम ठीक करेंगे पहले करेंगे या बाद में करेंगे, एक ये थी। और लास्ट में कि जो हम टेस्ट है उसको कैसे चेक करेंगे या ऑटोमेटिक जो टेस्ट उसमें हम क्रिएट करते हैं वो कैसे चेक होगा ऑटोमेटिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे हमने सभी को देखना और कैसे करेंगे। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, सो that जो भी मैं इसमें आपको मेथड बताऊंगा आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, Google Form बनाने के लिए सबसे पहले आपका एक जीमेल अकाउंट होना चाहिए। With the help of that Gmail account आपने जो भी क्विज़ है वो क्रिएट करना है Google Form में। अगर आप जीमेल नहीं यूज़ करते और अगर आपने एक Google Form बनाकर, एक टेस्ट बनाकर बच्चों को दे दिया और आफ्टर सबमिशन जब बच्चे सबमिट करेंगे तो वो जो टेस्ट के रिस्पॉन्सेज आप चेक नहीं कर पाएंगे, because कोई भी रिस्पॉन्सेज, कोई भी आप टेस्ट करते हैं क्रिएट, उसके रिस्पॉन्सेज आपके गूगल ड्राइव में आते हैं। तो यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी क्रिएट कर लीजिए, लॉगिन कर लीजिए। यहाँ पर मैंने लॉगिन किया है और यहाँ नाइन डॉट्स पे जाकर आप ड्राइव में चले जाएंगे। जब आप ड्राइव पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ड्राइव ओपन हो जाएगा। और ये जो Google forms है मैंने पहले से ही क्रिएट किए हैं। नया Google Form क्रिएट करने के लिए आप ड्राइव में जाएंगे, यहाँ से मोड पे जाएंगे, Google forms पे जाएंगे और यहाँ पर आपने सभी ने एक ज़रूर सेटिंग करें जो मैं आपको बताने वाला हूँ, because मैंने खुद ही एक्सपीरियंस किया है। काफ़ी ज़्यादा बच्चे आपको पता नॉटी होते रहते हैं, ऐसी फॉर्म को सबमिट करते रहते हैं और मैंने देखा है कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे होते हैं बीच में गलत वर्डिंग भी यूज़ करते हैं। ये सारा जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ ये सारी मैंने चीज़ प्रैक्टिकल देखी और प्रैक्टिकल मैंने सारी जो आंसर कीज चेक की हैं। सो प्लीज़ अगर आप भी Google Form क्रिएट कर रहे हैं, स्पेशली अगर कोई लेडीज़ डिपार्टमेंट से हैं या लेडीज़ कोई टीचर है, स्पेशली उनके लिए मैं प्रेफर करूंगा जो स्टूडेंट्स हैं बहुत गंदी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, तो मैं एक उनसे यही प्रेफर करूंगा कि जो मैं सिक्योरिटी बताने वाला हूं उसको ज़रूर ये यूज़ करें। अगर नहीं करनी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मेरे अकॉर्डिंग आपको यूज़ करनी चाहिए। सिक्योरिटी कौन सी वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं फॉर्म का नाम लेता हूँ। तो जैसे मैं बिलोंग करता हूँ कंप्यूटर डिपार्टमेंट से, सो मैं यहाँ कंप्यूटर देता हूँ, कंप्यूटर एग्ज़ाम।
आप उन स्टूडेंट्स को पकड़ भी सकते हैं, कैसे पकड़ना है उसके लिए आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और फिर उनकी क्लास लगवा सकते हैं या लगा सकते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन जैसे मैंने लिखा व्हाट इज़ कंप्यूटर, ध्यान से देखिएगा। अब देखिए जो सबसे पहले क्यूरी थी कि जो ऑटोमेटिक आंसर्स है हम कैसे सेट करेंगे, जब स्टूडेंट ने मार्क्स अपने या आपने मार्क्स सेट करने कैसे सेट करेंगे, और जब आपका पूरा जो आपका टेस्ट होगा स्टूडेंट सबमिट कर दे और साथ के साथ उसको भी और आपको भी स्टूडेंट के मार्क्स शो हो जाएं। तो उसके लिए पहले हम क्वेश्चन सेट कर लें। तो व्हाट इज़ कंप्यूटर, मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ मशीन और यहाँ पर फिल कर देते हैं पार्ट। ये मैं डमी क्वेश्चन क्रिएट कर रहा हूँ, यहाँ से रिक्वायर्ड ज़रूर करें। उसके बाद यहाँ से आप ले लीजिए इसका डुप्लीकेट, यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पर मैंने लिख दिया C U stands for stands for यहाँ पर हम लिख लेते हैं सी you means control और यहाँ लिख लेते हैं सेंटर। चलिए ये दो क्वेश्चन है। अब देखिए ये हमने क्वेश्चंस क्रिएट कर दिए, यहाँ पर रिक्वायर्ड ज़रूर करें और प्रॉपर सबसे पहले अपना क्लास का नाम लिख दें, बच्चे का रोल नंबर और उसके बाद जो भी उसका सेक्शन वगैरह वो लिख लीजिए, बिकॉज आपको पता है क्लास के डिफरेंट सेक्शंस होते हैं। अगर किसी टीचर ने यह टेस्ट बनाया, वो एक ही टीचर, जैसे फॉर एग्जांपल मैं ही ले लीजिए, मैं टेंथ के पांच सेक्शंस को टीच करता हूँ तो टेस्ट तो सभी को जाएगा, लेकिन जब टीचर जो स्टूडेंट है सबमिट करेगा, कोई टेंथ ए वन का होगा, टू का होगा, थ्री का होगा, फोर का होगा या फाइव का होगा, तो मुझे उनको अलग अलग करना होगा। तो अगर आपने सेक्शंस प्रॉपरली दिए हैं, क्लास प्रॉपरली दी है, तो उसको आप अलग अलग चेक कर सकते हैं। कैसे करना है उसका मैंने वीडियो एक पहले से अपलोड किया, जिसका बैकअप भी रख सकते हैं बाद में। तो चलिए अब देखते हैं आपने मार्क्स कैसे सेट करने हैं। ऐसे आप सारा क्वेश्चन पेपर एक क्रिएट कर लेंगे एमसीक्यू। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ टॉप पर देखिए सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ से जो मैंने आपको एक सेटिंग कहा था कि एक अपनी जो सिक्योरिटी पक्का लगाइए, जो स्टूडेंट्स हैं बहुत कई स्टूडेंट्स गलत लैंग्वेज यूज़ करते हैं, क्या होती है आप सभी को पता ही, और आर एडल्ट्स, तो यहाँ पर लिमिट टू वन रिस्पॉन्स कर दीजिए। यहाँ क्या होगा, एक बच्चा एक ईमेल आईडी से सिर्फ एक ही बार जो है अपना टेस्ट है वो सबमिट कर सकता है। अगर सेम आईडी से दोबारा फिल करेगा तो वहाँ एरर मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा कि you have already submit your Google form या सबमिट योर टेस्ट। प्रेजेंटेशन में जाइए, अगर आप यहाँ पर कोई मैसेज वगैरह देना चाहते हैं दे सकते हैं, अगर नहीं देना चाहते तो एज इट इज़ रहने दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर मैसेज दे रहा हूँ, thanks wait for your next paper. Next paper जो भी आप मैसेज देना चाहते हैं दे सकते हैं। मैंने डमी क्रिएट किया तो अपने अकॉर्डिंग जो मुझे लगा मैंने दे दिया, लेकिन अगर आप कुछ भी यहाँ मैसेज देना चाहें दे सकते हैं स्टूडेंट्स को। और सबसे इंपॉर्टेंट जो सेटिंग है वो है क्विज़ की। क्विज़ की हेल्प से आप ऑटोमेटिक मार्क सेट कर सकते हैं। यहाँ मैंने क्विज़ को ऑन कर दिया। यहाँ पर अगर आप चाहें कि स्टूडेंट्स जो हैं आफ्टर सबमिटिंग देयर फॉर्म साथ के साथ इनको मार्क्स हो जाएं तो इस ऑप्शन को आपने टिक रखना है। अगर आप चाहते हैं कि आप सबसे पहले खुद मैनुअली चेक करेंगे, देन आफ्टर डैट उनको मार्क्स बताएंगे। जैसे आपका सब्जेक्टिव पेपर होता है उसमें ये हम सेटिंग करते हैं लेटर आफ्टर मैनुअल रिव्यू। तो फिलहाल हमारा एमसीक्यूज़ है, तो मैं पहले पर क्लिक कर लेता हूँ। अब काफ़ी ज़्यादा जो क्यूरीज आती हैं मुझे कि सर आप बताइए कि जो स्टूडेंट ने गलत क्वेश्चन फिल किया है उसको पता लग जाए उसका करेक्ट आंसर क्या है। तो यहाँ पर इस तीनों को टिक कर दीजिए, कौन से बच्चे ने क्वेश्चन मिस किया है, कौन सा आपने करेक्ट आंसर सेट किया था उनको शो हो जाए, और पॉइंट वैल्यूज़ होते हैं आपके मार्क्स, इन सभी की सेटिंग करके सेव कर दीजिए। नाउ ये सारी सेटिंग होगी। अब देखिए इनमें से जो ट्रू आंसर आप क्या करेंगे, जब आप इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ ऑप्शन ऐड हो गया आंसर की, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपका ट्रू है आंसर उसको क्लिक करके यहाँ से पॉइंट दे दीजिए। जितने भी आपका मार्क्स का क्वेश्चन है, वन का है, टू का, उसको सेट कर दीजिए और डन कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सी you stands for, इसका भी यहाँ आंसर की पे जाएंगे और यहाँ से जो भी आपका ट्रू आंसर है यहाँ पे आप उसको सेट कर लीजिए, जैसे इसका आंसर कंट्रोल है, और इसको टिक कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने मार्क्स नहीं दिया, मार्क्स आपको देने ज़रूरी हैं, तो यहाँ पर मार्क्स दे लीजिए और डन कर दीजिए। सो विदाउट मार्क्स आप इसको, तो यहाँ पर देखिए जब मैंने ये सेट किया, अगर आप यहाँ से आंसर की पे सेट करेंगे, पॉइंट नहीं सेट करेंगे, तो जो भी स्टूडेंट आपका ये जो गूगल फॉर्म सबमिट कर रहा है तो उसको ये जो मार्क्स है वहाँ पर एडअप नहीं होंगे। यहाँ पर अगर आप फीडबैक देना चाहते हैं, फीडबैक में जाइए, इनकोरेक्ट आंसर के लिए यहाँ सेट कर सकते हैं, करेक्ट के लिए आंसर सेट कर सकते हैं, कोई लिंक या वीडियो ऐड करना चाहते हैं नेट से वो भी आप सेट कर सकते हैं। अगर नहीं देनी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी आंसर आपने यहाँ पर करेक्ट किया है तो जब स्टूडेंट इसको लास्ट में चेक करेगा अपने जो भी समरी है मार्क्स की, तो ऑटोमेटिक ये जो आपने आंसर ट्रू वाला सेट किया है, करेक्ट वाला, उसको शो हो जाएगा। तो यहाँ से डन कर दीजिए। तो ये तो हो गया कि स्टूडेंट कैसे टेस्ट को आपने जो भी फिल किया, गूगल फॉर्म कैसे आप क्रिएट करेंगे, उसके बाद मार्क्स वगैरह कैसे सेट करेंगे एमसीक्यूज़ में। और अगर हम बात करें सब्जेक्टिव भी, सब्जेक्टिव में आप जो हैं ये जो यहाँ पर आप पॉइंट सेट कर रहे हैं उसमें नहीं सेट कर सकते, बिकॉज उसमें स्टूडेंट्स हैं, ग्रामेटिकल आंसर जो आप देते हैं उनमें डिफरेंट वो वर्डिंग यूज़ कर सकते हैं, तो उनमें ये आपका जो मेथड है वर्क नहीं करेगा। तो ये सारा हो गया। अब देखिए गूगल फॉर्म को देखने के लिए प्रॉपरली आप ये देखिए प्रीव्यू का ऑप्शन बना है, इस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक रॉन्ग आंसर दे दिया। एग्जाम्पल लीजिए स्टूडेंट है जिसको आपने सेंड किया और यहाँ पर उसने ये आंसर सेट कर लिया, चलो दिस वन, और यहाँ से सबमिट कर दिया। तो एक आंसर सही है गलत है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये वहाँ पर एक मैसेज दिया था, thanks wait for next paper, view score पर किया। तो जब मैंने व्यू स्कोर पर क्लिक किया, ये देखिए जो करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑटोमेटिक तो यहाँ शो कर रहा है व्हाट इज़ अ कंप्यूटर। तो दो ऑप्शन थे, पार्ट गलत था तो ट्रू हमारा मशीन बचा, तो यहाँ पर आ गया करेक्ट आंसर। देखिए नीचे शो भी कर रहा है मशीन। तो C U stands for control, इसका तो सही है तो इसलिए यहाँ पर वो नहीं शो करेगा। जो आपका आंसर गलत होगा उस पर ऑटोमेटिक क्रॉस हो जाएगा और जो सही होगा ग्रीन आ जाएगा, टिक हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक आपके मार्क्स कैलकुलेट हो जाएंगे। तो मैंने एक एक नंबर का सेट किया था, दो नंबर का था, तो एक सही था एक गलत, इसके इसलिए यहाँ से दोनों में से एक सही था, उसके अकॉर्डिंग मार्क्स आ गए। रिस्पॉन्सेज कैसे चेक करेंगे आप, अपने द्वारा गूगल फॉर्म में जाएंगे, रिस्पॉन्सेज में जाएंगे, तो यहाँ आपके सारे रिस्पॉन्सेज देखिए शो कर रहे हैं। क्वेश्चन में आपके क्वेश्चंस होंगे, यहाँ पर आप वन बाई वन स्टूडेंट का जो है क्वेश्चन चेक कर सकते हैं।
इंडिविजुअल में जाकर यहाँ से आप पूरे स्टूडेंट की डिटेल दे सकते हैं। यहाँ से student roll number one two three four on, और यहाँ से आप एक्सेल फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। एक्सेल फाइल डाउनलोड करके, स्प्रेडशीट डाउनलोड करके आप यहाँ से भी उसका जो पूरी सेटिंग है, पूरे जो मार्क्स हैं उसको आप क्लास वाइज सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में एग्जांपल दी थी कि जैसे मैं क्लास टेंथ को टीच करता हूँ, फाइव सेक्शंस हैं, तो सेक्शन वाइज आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। और मैं आपको यही प्रेफर करूँगा, फाइल में जाकर यहाँ से आप डाउनलोड करें एक्सेल फाइल और उसमें सारी सेटिंग कर लें। ऑनलाइन आप यूज़ करेंगे सेटिंग तो हो जाएगी, लेकिन नेट आपका थोड़ा अच्छा होना चाहिए, अदरवाइज़ आप ऑनलाइन भी यूज़ कर सकते हैं। नाउ अब सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो मुझे कमेंट्स आए थे कि कुछ स्टूडेंट्स थे उन्होंने या आपने क्या किया था, एक क्वेश्चन पेपर सेट किया था, उसमें जो आपने क्वेश्चन था वो इनकोरेक्ट फिल कर दिया था, मतलब क्वेश्चन ही पूरा गलत कर दिया था या उसके आंसर कीज आपने गलत सेट कर दी थी, तो लेकिन बच्चे ने अपने अकॉर्डिंग आंसर दे दिया था। अब देखिए वो जो पूरा क्वेश्चन आप बाद में सेट नहीं कर सकते, बिकॉज सभी स्टूडेंट्स ने हैं जो अपने मार्क्स दे दिए हैं, तो उसके लिए उस क्वेश्चन के आपको सभी को मार्क्स देने पड़ेंगे। बेशक जिनका करेक्ट है वो भी ठीक है, नहीं करेक्ट वो भी ठीक है, तो ऐसे आप ये सेटिंग कर सकते हैं। और उसके बाद how to get mistakes, mistakes मैंने आपको बता ही दिया। रिस्पॉन्सेज में जाकर आप यहाँ से जो भी मिस्टेक्स हैं आपकी यहाँ से वन बाय वन चेक कर सकते हैं। इंडिविजुअल का चेक करना, उसके लिए आप यहाँ से प्रिंट में जाएंगे, प्रिंट पे क्लिक करेंगे, प्रिंट पे क्लिक करके आप यहाँ से अपनी फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट स्टूडेंट है, यहाँ पर फिलहाल मैंने टॉप पर इनका नेम क्लास रोल नंबर नहीं लिया, लेकिन आप लेंगे उनके अकॉर्डिंग आप पूरी डिटेल आ जाएगी। आप यहाँ से प्रिंट करेंगे, ऊपर सेव एज पीडीएफ कर लेना, और यहाँ पर जैसे क्लास ये मैंने ले रहा हूँ टेंथ ए वन का, तो यहाँ से उसको सेव कर लीजिए। सेव कर लेंगे तो यहाँ से जब आप डेस्कटॉप पर मैंने सेव कर दिया, ओपन करके आप पूरे स्टूडेंट का रिकॉर्ड ऐसे देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कि अगर आपने गूगल फॉर्म में कोई भी ऑनलाइन टेस्ट क्रिएट करना है जिसके आपके मार्क्स हैं ऑटोमेटिक आ जाएं तो कैसे सेट करेंगे, अगर आपसे कोई क्वेश्चन गलत सेट हो गया है तो उसका आप पूरा सेटिंग कैसे करेंगे, उसके बाद जो स्टूडेंट ने रिस्पॉन्सेज मीन टू से टेस्ट सबमिट किया उसके जो आंसर कीज़ आप कैसे चेक करेंगे with the help of responses, उसका बैकअप रखना चाहते हैं, बैकअप की वैसे कोई ज़रूरत नहीं होती। गूगल फॉर्म में जो भी आप टेस्ट ऑनलाइन लेते हैं वो सारा जो उसका बैकअप आपके गूगल ड्राइव में आता रहता है। तो बस यही था फ्रेंड्स आज का वीडियो जो आपकी क्यूरीज है उसके रिगार्डिंग। अगर कोई भी आपका जो क्यूरी या क्वेश्चन है मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन नहीं किया हो या आपको क्लियरली पता ना लगा हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उसका सोल्यूशन ले सकते हैं। और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो that in future जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। So thank you friends for watching this video and for your valuable time.